सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, आज हम NIOS कक्षा बारह का जो गृह विज्ञान विषय है उसका चैप्टर नंबर चौदह है ऊर्जा संरक्षण। ये चैप्टर आपके NIOS में भी दे रखा है और स्टेट ओपन बोर्ड जो राजस्थान का है उसमें भी दे रखा है। तो दोनों ही बोर्ड के विद्यार्थियों के लिए ये पाठ लाभदायक है क्योंकि दोनों का ही सिलेबस सेम है। तो पढ़ते हैं इस पाठ को, ऊर्जा संरक्षण। तो हमने देखा ऊर्जा क्या है। ऊर्जा यानी होता है कार्य करने के लिए जो ताकत होती है, बल होता है, वही ऊर्जा कहलाता है, ठीक है। उसका संरक्षण हम किस तरह से करें, इसके अलावा भी कई अन्य जो स्रोत है जिससे हमें ऊर्जा प्राप्त होती है, जैसे कि बिजली है, पानी है और ये सूरज का ताप है, तो उनका भी हम संरक्षण कैसे करें, तो ये सभी चीज़ें इस पाठ में बताई गई है। तो पढ़ते इस पाठ को। यदि आपसे पूछा जाए कि आपके अंदर कार्य करने के लिए ऊर्जा कहाँ से आती है, तो आप संभवतः आपका उत्तर होगा जो भोजन हम खाते हैं उससे। इसी प्रकार खाना पकाने के लिए प्रयुक्त ऊर्जा लकड़ियों के जलने से, कोयले से, उपलों से, मिट्टी के तेल से, गैस से और बिजली से आती है। आपके पंखों और टीवी को चलाने के लिए ऊर्जा बिजली से आती है। इस प्रकार आप ऊर्जा का भिन्न प्रकार से उपयोग करना चाहते जानते हैं, परंतु क्या आपने कभी गौर से सोचा है कि यदि सूर्य से आने वाला प्रकाश व ऊर्जा न होती तो संसार का क्या होता? तो हमें इस तरह से ऊर्जा प्राप्त होती है, ठीक है, कि अगर हमने ये सोचा कि हम टीवी चलाते हैं, पंखे चलाते हैं, तो उससे भी हमें बिजली से ऊर्जा प्राप्त होती है। हमें जो कार्य करने की क्षमता है, ऊर्जा है, वो हमें भोजन से प्राप्त होती है, है ना, जिसका हम उपयोग करते हैं। तो भिन्न भिन्न प्रकार की ऊर्जा का हम भिन्न भिन्न तरीके से उपयोग करते हैं। परंतु हमने अगर ये ये देखा कि सूर्य से जो हमें प्रकाश मिलता है, उस जो ऊर्जा मिलती है, अगर वो नहीं होता तो क्या होता, क्या होता, जो संसार के अंदर जो कई प्राकृतिक जो चल हलचल अभी हो रही है, जो प्राकृतिक क्रियाकलाप है, वो बाधित हो जाते हैं। या यदि आपके घरों को प्रकाशित करने के लिए बिजली न होती तो आप ये भी जानते हैं कि बिजली की आपूर्ति कभी भी कम हो सकती है और परिणाम स्वरूप कुछ देर या लंबी अवधि तक बिजली में कटौती हो सकती है। इस पाठ में हम सीखेंगे कि ऊर्जा के स्रोत क्या है और जो भी ऊर्जा के स्रोत हमें उपलब्ध है उनका चतुराईपूर्वक उपयोग किस प्रकार किया जाए। हमें अपनी दैनिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए ऊर्जा के नए नए स्रोतों को ढूंढना होगा। पाठ का उद्देश्य, तो पाठ का उद्देश्य है कि ऊर्जा का अर्थ बताना तथा अपने उसके स्रोतों का सूचीकरण करना, ऊर्जा के विभिन्न स्रोतों को अक्षय ऊर्जा व परंपरागत ऊर्जा में वर्गीकृत करना, ऊर्जा संरक्षण के महत्व की व्याख्या, ऊर्जा संरक्षण की विधियों के विषय में सुझाव देना, भविष्य के लिए ऊर्जा के विकल्प पहचानना। तो ये तो इस पाठ के उद्देश्य थे। अब एक ऊर्जा क्या है, हम देखेंगे कि ऊर्जा क्या होती है। ऊर्जा को इस प्रकार परिभाषित किया जा सकता है कि ऊर्जा कार्य करने की क्षमता है। ऊर्जा क्या है? काम को करने की क्षमता। आपने देखा होगा कि ऊर्जा के प्रयोग में से सदैव कुछ परिवर्तन आते हैं। पंखा चलता है, स्टोव जलता है, टॉर्च से प्रकाश होता है। तो जैसे उसको ऊर्जा मिलेगी तो पंखा गतिशील होगा, चलने लगेगा, स्टोव जलने लगेगा और टॉर्च में से प्रकाश होता है। प्रकाश पड़ने पर सौर कैलकुलेटर कार्य करने लगता है या पंप से पानी आता है।
संभवतः आप अन्य भी कई उदाहरण दे पाएंगे। इन सभी परिस्थितियों में कुछ कार्य किया जा रहा है और जो कार, कारक कार्य करने की क्षमता उपलब्ध कराता है वह ऊर्जा है। तो देखो, इन कामों के अंदर क्या होता है, कुछ कार्य किया जा रहा है, जैसे कि टॉर्च जलाने से जो प्रकाश आती है तो वो भी क्या कार्य है, स्टोव जलाने जलाना तो ये कार्य है, पंखा चलता है ये कार्य है। तो इन कार्यों को करने के लिए कुछ ऊर्जा की आवश्यकता होती है, कुछ क्षमता की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो इन जो इनको कार्य करने के लिए जो कारक कार्य कर रहे हैं वो क्या कहलाते हैं, ऊर्जा कहलाते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि सभी इन सभी परिस्थितियों में कुछ कार्य किया जा रहा है और जो कारक कार्य करने के लिए, जो कारक कार्य करने के लिए कार्य करने की क्षमता उपलब्ध कराता है वही ऊर्जा कहलाता है। चाहे हम जो व्यक्ति है उनमें जो ऊर्जा होती है वो भोजन से उनको प्राप्त होती है। अब प्रश्न ये है कि ये ऊर्जा आखिर जाती आती कहाँ से, यानी कि कहाँ से आती है। सूर्य विश्व में प्राय सभी प्राकृतिक ऊर्जा का स्रोत है। सूर्य क्या है, विश्व में जितनी भी प्राकृतिक ऊर्जा है उसका स्रोत कौन है, सूर्य। आप इससे असहमत भी हो सकते हैं और कह सकते हैं कि हमें ऊर्जा आग, बिजली, प्रकाश आदि से प्राप्त होती है। आप निसंदेह ठीक कहते हैं। आइए इसे जरा विस्तार से जानें। जो ऊर्जा आपको आग से मिलती है वह लकड़ी, कोयले, तेल या प्राकृतिक गैस के जलने से मिलती है। ये सभी पदार्थ ईंधन कहलाते हैं, ये ईंधन कहे जाते हैं। लकड़ी के अलावा अन्य ईंधनों को जीवाश्म ईंधन कहते हैं क्योंकि इनको धरती के नीचे से प्राप्त किया जाता है। करोड़ों साल पहले सूर्य की ऊर्जा से मृत पादप पदार्थों को कोयले, तेल, प्राकृतिक गैस में रूपांतरित कर दिया था। यानी कि करोड़ों वर्ष साल पहले जो सूर्य की ऊर्जा से जो मृत पादप हो जाते हैं, यानी जो पेड़ पौधे सूख जाते हैं, किससे सूखते हैं, सूरज के प्रकाश से सूखते हैं। तो सूखने के बाद में जो वो धरती में दब जाते हैं तो उनसे कोयला है, तेल है, प्राकृतिक ईंधन के रूप में वो रूपांतरित हो जाते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि सभी प्रकार के ईंधन अपनी ऊर्जा सूर्य से ही प्राप्त करते हैं। बिजली को बहते जल, भाप, कोयले या तेल से उत्पन्न किया जाता है। आप जानते हैं ही जानते ही है कि कोयला व तेल अपनी ऊर्जा सूर्य से लेते हैं। बहता हुआ पानी भी अपनी ऊर्जा सूर्य से लेता है क्योंकि बहता पानी जल चक्र का हिस्सा है जो सूर्य से के ही कारण होता है। जल चक्र मान लो पानी बह रहा है, ठीक है, मान लो कोई समुद्र है या कोई नदी है, वहाँ से वापस बनेगी, सूरज के प्रकाश के कारण क्या बना, वहाँ से वापस, यानी जो भी नदी है जिसमें पानी बह रहा है तो सूरज के प्रकाश के कारण से क्या बना, उसमें वापस बनी, है ना, भाप बना, गर्म हुआ पानी भाप बनी और भाप बन के वो हवा में मिली, ठीक है, वहाँ से क्या बने, बादल बने और बादल कहीं पर भी जाके दोबारा बरसात करते हैं तो वापस उसमें पानी आता है, तो ये जल चक्र चलता रहता है। तो ये ये भी किसके कारण हुआ है, सूरज के कारण हुआ है। देखो बता रखा है कि सूरज के कारण क्या हुआ, पेड़ पौधे है, नदी है, झील है, इनसे वापसीकरण होगा, है ना, वापसीकरण होके क्या बनेगा, बादल बनेगा और ये बादल कहीं ना कहीं जाके वापस वर्षा करेगा। तो ये जल चक्र चलता रहता है। ऊर्जा के अन्य स्रोत भी हैं जैसे हवा, परमाणु ईंधन, भूगर्भीय ऊर्जा आदि। क्या आपने पवन चक्कियों के विषय में सुना है?
जब सूर्य से वायुमंडल के ताप में परिवर्तन आता है तब हवा चलती है। जब सूर्य से वायुमंडल जो है उसके ताप में परिवर्तन आता है तो हवा चलती है और ये हम इस बहती हुई हवा की ऊर्जा का कई कार्यों के लिए उपयोग करते हैं। प्लूटोनियम और यूरेनियम जैसे परमाणु ईंधन ईंधनों की प्रतिक्रिया स्वरूप जो ऊर्जा मिलती है वे भी बिजली उत्पन्न करने में काम आती है। भूगर्भीय ऊर्जा और सौर ताप ऊर्जा है। भूगर्भीय ऊर्जा क्या है? सौर ताप ऊर्जा है जो पृथ्वी के अंदर की सतहों के बीच की चट्टानों में दबी रहती है। आज वैज्ञानिकों ने इस ऊर्जा के उपयोग में से बिजली व अन्य उपकरण, अन्य प्रकार की ऊर्जा उत्पन्न करने की विधि ढूंढ निकाली है। तो हमारी पृथ्वी भी अंदर से क्या है? अंदर से हमारे पृथ्वी का जो केंद्र अभी भी पिघला हुआ है, लावा से निर्मित है, मैग्मा है, वहाँ पर कई चट्टानें हैं, कई धातु है जो अभी भी पिघली हुई अवस्था में है, क्योंकि पृथ्वी गर्म है। वो, वो गर्म किस वजह से? सूरज की वजह से ही वो गर्म है। अब है ऊर्जा के स्रोत कि ऊर्जा हमें कहाँ कहाँ से मिलती है। ऊर्जा के विभिन्न स्रोत निम्न है। पहला है सूर्य, दूसरा है पवन चक्की, ठीक है, तीसरा है बहता पानी जल विद्युत परियोजना, तो बहते पानी से जो जल विद्युत बनाई जाती है, ठीक है। चौथा है ईंधन, जिसमें लकड़ी, कोयला, तेल और प्राकृतिक गैस है। पांचवा है परमाणु ईंधन, छठा है बिजली और सातवां है भूगर्भीय ऊर्जा। अब ये कुछ पाठागत प्रश्न दे रखे हैं जो आपको मिलान करने हैं। इसके आंसर आपके पाठ के लास्ट में भी दिए होते हैं तो आप वहाँ से लगा सकते हो। अब ऊर्जा के स्रोतों का वर्गीकरण, कि ऊर्जा के स्रोतों का वर्गीकरण किस तरह से किया जा सकता है। देखो, स्रोत का वर्गीकरण करने के लिए देखते हैं कि कुछ ऊर्जा के स्रोत ऐसे होते हैं जो सीमित होते हैं, जो कुछ वर्षों में खत्म होने वाले होते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो आपको लगातार मिलते रहते हैं। तो इस आधार पर उनको वर्गीकृत किया गया है। ऊर्जा के स्रोत दो प्रकार के होते हैं, एक जो वे जो सीमित है और कुछ ही वर्षों में खत्म हो जाएंगे, दूसरे प्रकार के वे स्रोत हैं जिनकी आपूर्ति कभी भी खत्म नहीं होती। मान लो सूर्य का प्रकाश है तो वो हमेशा होता रहेगा, ठीक है, लेकिन कोयला है या पेट्रोल है वो एक समय के बाद में वो सीमित होते होते वो खत्म हो जाएंगे। अक्षय ऊर्जा का अर्थ है वह ऊर्जा जिसे लगातार प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है। परंपरागत ऊर्जा का अर्थ है वह ऊर्जा जो कुछ सीमित समय तक तो प्राप्त की जा सकती है लेकिन कुछ समय बाद उसकी आपूर्ति खत्म हो जाती है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ऊर्जा के कितने प्रकार है, तो आप ध्यान रखोगे ऊर्जा के दो प्रकार है, ठीक है, सीमित ऊर्जा और असीमित ऊर्जा जिसकी प्राप्ति खत्म हो जाएगी। अगला है अक्षय ऊर्जा, जिसके बारे में जानकारी प्राप्त करनी है आपको, कि आपको ध्यान रखना है कि अक्षय ऊर्जा क्या होती है, उसकी परिभाषा आपको ध्यान रखनी है। अगला है परंपरागत ऊर्जा किसे कहते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि परंपरागत ऊर्जा किसे कहते हैं कि कुछ समय के बाद में हम उसको वो सीमित होते हैं, कुछ समय तक तो हम उसका उपयोग कर सकते हैं लेकिन कुछ समय बाद उसकी आपूर्ति खत्म हो जाती है। ऊपर दी गई व्याख्या के अनुसार क्या अब आप ऊर्जा के स्रोत को अक्षय और परंपरागत आधार पर वर्गीकृत कर सकते हैं। तो आपको किस दो भागों में बांटना है, अक्षय ऊर्जा और परंपरागत ऊर्जा। तो ऊर्जा के स्रोत कितने हो गए? दो, मुख्य रूप से कितने हो गए? दो, अक्षय ऊर्जा और परंपरागत ऊर्जा। अक्षय ऊर्जा जो हमेशा मिलती रहेगी, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल ऊर्जा, भूगर्भीय ऊर्जा। और इसके अलावा परंपरागत ऊर्जा के अंतर्गत आता है जीवाश्म ईंधन, लकड़ी, परमाणु ईंधन और बिजली। ये जीवाश्म, ये परंपरागत ऊर्जा के अंतर्गत आते हैं। अक्षय ऊर्जा के स्रोत, आप जानते हैं कि सौर ऊर्जा की आपूर्ति कभी भी खत्म होने वाली नहीं है। हमारे पास पवन और जल की ऊर्जा तब तक रहेगी जब तक सूरज रहेगा। धरती के अंदर की चट्टानें सूर्य की ऊर्जा को कैद करती है, परंतु यदि इस भूगर्भीय ऊर्जा को हम इसको कैद करने की गति से तेज उपयोग कर लेते हैं तब यह भी एक परंपरागत ऊर्जा ही साबित होगी, परंतु ऐसा होने की संभावना अभी नहीं है। ऐसा अनुमान अनुमान बताते हैं कि ऊर्जा आने वाले दिनों में काफ़ी समय तक बची रहेगी। अब है परंपरागत ऊर्जा के स्रोत कोयला, तेल, प्राकृतिक गैस आदि कई करोड़ों सालों से बने हैं, परंतु जिस गति से कोयले की खान खदानें खोदी जा रही है और तेल को ऊर्जा की आवश्यकता पूर, पूरी करने के लिए उपयोग किया जा रहा है, वह इसके बनने की गति की तुलना में काफ़ी तेज है। यानी कि जो भी हम ये प्राकृतिक गैस है, कोयला है, तेल है, इनका जो हम उपयोग कर रहे हैं, खदानें खोदी कर हम इसको निकाल रहे हैं, तो इनका उपयोग करने की जो गति है वो बहुत तेज़ है। किसके? इसके बनने की गति से। तो ये बन तो बहुत धीरे रहा है क्योंकि ये तो करोड़ों सालों में बनते हैं, ठीक है, लेकिन इनको जो उपयोग है वो मानव जनसंख्या वृद्धि होने के कारण इनका उपयोग बहुत तेज़ी से हो रहा है। तो वर्तमान में जो है, वर्तमान में आपूर्ति तेज़ी से ख़त्म हो रही है, तो इसकी आपूर्ति है वर्तमान में बहुत ही तेज़ी से ख़त्म हो रही है। बिजली कोयला या तेल को जलाकर या बहते पानी की ऊर्जा का उपयोग करके या भाप से या फिर परमाणु ईंधन का उपयोग करके उत्पन्न की जाती है। देखो बिजली कैसे बनती है, कोयला है, तेल है, तेल को जलाकर या बहते पानी की जो ऊर्जा होती है है ना, उसका उपयोग करके या भाप से या किसी परमाणु ईंधन का उपयोग करके बिजली का उत्पन्न किया जाता है। आप कह सकते हैं कि चूँकि ईंधन की पूर्ति सीमित है, ईंधन की आपूर्ति क्या है, सीमित है, अतः हम बहते जल से पानी पा, बिजली उत्पन्न कर सकते हैं, क्योंकि ईंधन जैसे कोयला है, पेट्रोल है, ये तो बहुत कम है, अंत में ख़त्म हो जाएंगे अगर इसको खदानों से खोद खोद के निकाला जाएगा, उनको जलाया जाएगा तो ख़त्म हो जाएगा। लेकिन जो बहता पानी है वो तो क्या है, हमें आगे तक मिलेगा। तो हम बहते पानी से जो बिजली उत्पन्न करके हम इनको जो बाकी के ईंधन के स्रोत हैं उनको हम बचा सकते हैं। इस अवस्था में बिजली एक अक्षय ऊर्जा का स्रोत होगी, परंतु वास्तव में ऐसा नहीं है, क्योंकि जल विद्युत परियोजना पहले ही देश के अधिकांश संभावित स्थानों पर स्थापित हो चुकी है। ये विद्युत परियोजनाएं अपनी अपनी अधिकतम क्षमता में बिजली का पहले ही उत्पादन कर रही है। देखो जल विद्युत परियोजना क्या होती है, जो जल से बनने वाली विद्युत होती है उसकी परियोजना होती है जो जगह जगह स्थापित की गई है, वो बिजली का उत्पादन करते हैं, फिर अपने क्षेत्र में उसका वितरण करते हैं। और बढ़ती हुई मांग को पूरा करने के लिए बिजली की आपूर्ति बढ़ाने की कोई संभावना नहीं है। यानी कि जनसंख्या तो वृद्धि हो रही है और मांग ज़्यादा हो रही है बिजली की, तो इस बढ़ती हुई जो आपूर्ति है उसको बढ़ाने के लिए उसकी कोई संभावना नहीं है कि मांग तो ज़्यादा हो रही है तो उसकी पूर्ति इतनी नहीं हो पा रही है। अतः बिजली भी अक्षय ऊर्जा का स्रोत नहीं है। यानी ऐसा नहीं कि बिजली हमेशा ही बनी रहेगी, क्योंकि जनसंख्या वृद्धि होने के साथ साथ बिजली की मांग ज़्यादा होने के साथ साथ उसकी आपूर्ति उतनी नहीं हो पा रही, उतनी ये नहीं बन पा रही है। आज परमाणु इंजन भी बिजली उत्पन्न करने के लिए प्रयोग किए जा रहे हैं, परंतु हमें याद रखना होगा कि सभी प्रकार के परमाणु ईंधनों की आपूर्ति भी सीमित होती है और यदि उनका चतुराईपूर्ण ढंग से उपयोग न किया जाए तो वे भी शीघ्र ही खत्म हो जाएंगे। अगला है ऊर्जा संरक्षण क्यों, कि हम ऊर्जा का संरक्षण क्यों करें, क्यों हम ऊर्जा को बचा के रखें, उसका संरक्षण करें।
ऊर्जा संरक्षण का अर्थ है समान गतिविधियों के स्तर के लिए अपेक्षाकृत कम ऊर्जा का उपयोग करना, यानी जो भी गतिविधि हम समान स्तर पर कर रहे हैं उनके लिए हमें ऊर्जा को बचा के रखना है, ऊर्जा का उपयोग कम करना है। आइए एक उदाहरण द्वारा समझने का प्रयास करें। माना कि आप दोपहर के भोजन के लिए दाल बनाना चाहते हैं। इसको करने की दो विधियाँ हैं। आप दाल को ढक्कनदार साधारण बर्तन में पका सकते हैं या फिर प्रेशर कुकर का प्रयोग करके कर सकते हैं। कहने की ज़रूरत नहीं है कि दोनों ही अवस्था में दाल वही रहेगी, दाल तो क्या रहेगी वही, लेकिन प्रेशर कुकर के प्रयोग से आप दाल पकाने में समय व ऊर्जा दोनों की बचत करेंगे। यदि हम एक कदम और आगे बढ़ें और कहें कि हम न केवल दाल बल्कि चावल और आलू भी पकाना चाहते हैं, तो पकाने पकाने की का एक तरीका होगा कि आप तीनों को अलग अलग पका लें, लेकिन फलस्वरूप स्टोर को स्टोव को तीन बार प्रयोग करना होगा। दूसरी तरीका, प्रेशर कुकर में तीन अलग अलग डिब्बों का प्रयोग करके तीनों को एक साथ पका लिया जाए। प्रेशर कुकर के प्रयोग का क्या फ़ायदा या तीनों वस्तुओं का एक साथ पकाने का क्या फ़ायदा? आप ऊर्जा का संरक्षण कर रहे हैं, तो ये तीनों काम आप एक साथ करके क्या कर रहे हो, ऊर्जा का संरक्षण, आप ऊर्जा को बचा रहे हैं। अर्थात आप एक ही परिणाम प्राप्त करने के लिए कम ऊर्जा का इस्तेमाल कर रहे हैं। प्रश्न उठता है कि हमें ऊर्जा का संरक्षण क्यों करना चाहिए? आखिर हमें हर प्रकार की ऊर्जा हर क्षण हर क्षण सुगमता से उपलब्ध है। ठीक है, कि हम ऊर्जा का संरक्षण क्यों करें? क्योंकि हमें तो ऊर्जा जो है हर क्षण में उपलब्ध है, सुगमता से उपलब्ध है। तो ऐसा नहीं है क्योंकि वो सुगमता से इसलिए उपलब्ध है क्योंकि वो कहीं ना कहीं तो वो बन रही है। ऊर्जा का संरक्षण हमें कई कारणों से करना पड़ता है, इसका उल्लेख नीचे दिया गया है। तो आपको यहाँ पर प्रश्न भी बनता है, ऊर्जा के संरक्षण के स्रोत बताइए, तरीके बताइए, ऊर्जा संरक्षण के तरीके बताइए, ऊर्जा के स्रोत कौन कौन से हैं वो बताइए, परंपरागत ऊर्जा किसे कहते हैं, अक्षय ऊर्जा किसे कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। जब अब देखो ऊर्जा के जो है हमें संरक्षण करने के कई कारण हैं। वो कौन सा पहला कारण है, जब मांग आपूर्ति से अधिक हो। मान लो उसकी मांग जो है उसकी पूर्ति आपूर्ति से अधिक होती है, तो जब हमने ऊर्जा का संरक्षण कर रखा है तो हम उस बची बची हुई ऊर्जा का वहाँ पर प्रयोग कर सकते हैं। बढ़ती हुई जनसंख्या, औद्योगिकरण, सड़कों पर यातायात और घर, ऑफिस व खेतों खेत में स्वचालित यंत्रों के कारण ऊर्जा की मांग बढ़ रही है। आपने स्वयं भी देखा होगा कि लगातार बढ़ती जनसंख्या से ऊर्जा की मांग बढ़ती जा रही है। बढ़ती जनसंख्या के लिए रहने के लिए घर भी अधिक चाहिए। इससे पेड़ों के काटने की रफ्तार भी बढ़ती जा रही है ताकि फर्नीचर व घर बनाने की लकड़ी प्राप्त हो सके। अधिक लोगों के लिए अधिक कोयला, मिट्टी का तेल और गैस की आवश्यकता हो, होगी ताकि अधिक लोगों के लिए खाना पकाया जा सके। आज अधिक लोगों को अपने घर में प्रकाश करने के लिए अधिक बिजली की आवश्यकता है। अपने कूलरों व गीजरों को चलाने के लिए, वॉशिंग मशीन और कंप्यूटर आदि चलाने के लिए भी उन्हें बिजली की आवश्यकता है, जिसका परिणाम अधिक बिजली की खपत और अधिक बिजली की कटौती है। आप ऊर्जा की मांग और आपूर्ति के बीच की खाई को पाटने के लिए के लिए कौन से कदम उठाना चाहेंगे?
आपूर्ति बढ़ाकर। तो जो बिजली की खपत है और उसकी जो आपूर्ति है उसके बीच के अंतर को और साथ में उसकी जो मांग है उसके अंतर को कम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि आपूर्ति बढ़ाकर या तो हम उसकी बहुत ज़्यादा आपूर्ति बढ़ाते हैं, ज़्यादा ज़्यादा उसका उत्पादन करने लग जाए, या फिर मांग को घटाकर, या फिर उसे क्या करें, उसकी डिमांड जो है उसकी मांग को घटा दे। चूँकि ऊर्जा की आपूर्ति सीमित रहती है, हमारे पास एक विकल्प ये रह जा, रह जाता है अर्थात ऊर्जा की मांग को कम करना। हम ऐसा किस प्रकार कर सकते हैं कि लोग जो है उस ऊर्जा की मांग कम करें, ठीक है। तो क्या करें, उपलब्ध ऊर्जा का चतुराईपूर्ण संरक्षण उपयोग करके जो भी ऊर्जा हमारे पास उपलब्ध है उसका हम चतुराईपूर्वक चतुराईपूर्ण संरक्षण व उपयोग करें। तो इस तरह से हम ऊर्जा की जो है आपूर्ति को घटा सकते हैं या सीमित कर सकते हैं। अगला है ऊर्जा की बचत की ऊर्जा की बचत ही ऊर्जा का उत्पादन, यानी ऊर्जा की बचत ही करके क्या करें, ऊर्जा का उत्पादन। आप सब बैंक से परिचित हैं, जितना भी धन आप बचा पाते हैं उसे आप बैंक में डाल देते हैं और कुछ समय पश्चात आप अपनी बचत की वृद्धि होते देख सकते हैं। यदि आप जमा किए गए पैसे से अधिक पैसा निकाल लेते हैं तब जल्दी ही आपका पैसा खत्म हो जाएगा और आपको पैसे की तंगी झेलनी पड़ेगी। अब कल्पना कीजिए कि एक ऊर्जा बैंक है, ठीक है, जो ऊर्जा आप अपने दैनिक क्रियाकलापों से बचाते हैं वे इस ऊर्जा बैंक में जमा होती जाती है ताकि आप भविष्य में इसे प्रयोग कर सकें। जैसे जैसे आपकी ऊर्जा की बचत बढ़ने लगती है अधिक ऊर्जा के उत्पादन का दबाव कम होता जाएगा। इसी प्रकार जो ऊर्जा आप बचाते हैं उसका वही अन्यत्र कहीं अन्यत्र उपयोग किया जा सकता है, ठीक है। तो जैसे कि आपने पैसा बचाया तो पैसे बचाने के बाद उसके बैंक ने क्या दिया, आपको ब्याज दिया, तो पैसे में बढ़ोतरी हो गई। तो इसी तरह से हम जो रोज़ जो ऊर्जा का संरक्षण करेंगे, ऊर्जा को बचाएंगे तो ऊर्जा की वृद्धि होगी और उसका उपयोग हम अन्यत्र कर सकते हैं। उदाहरण के लिए यदि आप परिवार के दिन के समय विवाह समारोह का आयोजन करना चाहते हैं, देखो दिन के समय अगर विवाह समारोह का आयोजन किया तो फिर क्या इस चीज़ से आ, उसके जो आयोजन किया तो जिसमें कम सजावटी प्रकाश की आवश्यकता होती है, दिन में क्या होता है, कम सजावटी प्रकाश की आवश्यकता होती है, तब जो बिजली आप बचा पाते हैं उससे शहर में बिजली की कटौती कुछ कम हो जाएगी। आज प्रत्येक व्यक्ति का उद्देश्य होना चाहिए कुछ तो ऊर्जा बचाओ। अब ईंधन सीमित, ईंधन ऊर्जा का सबसे सामान्य स्रोत है और आप पहले ही जान चुके हैं कि कोयले, गैस और तेल के सीमित भंडार है। नीचे दिए गए चार्ट पर नज़र डालने से आपको ज्ञात होगा कि आने वाले वर्षों में ईंधन की उपलब्धता के संदर्भ में हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं कि प्राकृतिक ईंधन आपूर्ति वर्षों में क्या होगी, लगभग तीस में, लगभग तीस वर्षों में कब खत्म होएगी, यानी कि दो हज़ार पैंतीस तक ये खत्म हो जाएगी। तेल है लगभग पचास वर्षों में यानी दो हज़ार पचपन तक खत्म होगा। कोयला है लगभग दो सौ अस्सी सालों में यानी लगभग दो हज़ार दो सौ पिचासी साल बाद में कोयला खत्म हमारी पृथ्वी से हो जाएगा। इसके बाद क्या आप देख ही सकते हैं कि आपके जीवन काल में ही तेल और प्राकृतिक गैसों के समाप्त हो जाने की संभावना है। निर्णय क्षमता आपके ही हाथ में है, या तो हम ऐसे ही चलते ऐसे ही चलते रहे जैसे चल रहा है, या इसे ईंधन के उपयोग की योजना बना लेनी चाहिए ताकि हम उन्हें भविष्य के उपयोग के लिए संरक्षित कर सकें। या तो ऐसे चलते रहेंगे तो अंत में जाके ये सब कुछ ऊर्जा के संसाधन खत्म हो जाएंगे, या फिर हम क्या करें, भविष्य की योजना बनाएं और हम ईंधन की योजना बना के उनको बचत करना शुरू कर दें।
ऊर्जा का संरक्षण कैसे, अब कैसे हम उसको बचा सकते हैं? अब, अब तक आप सब इस तथ्य को समझ गए होंगे कि अपने जीवन में ही हम इसमें से कुछ ऊर्जा स्रोतों के सूखने की संभावना से जूझ रहे हैं। ऊर्जा के संरक्षण को आम व्यवहार में लाया जाना चाहिए। प्रत्येक को एकजुट होकर सामूहिक रूप से ऊर्जा का संरक्षण करना चाहिए। हम में से प्रत्येक को सोचना होगा, क्या मैं इसके लिए कुछ कर सकता हूँ? हाँ, ऐसे कई तरीके हैं जिनसे हम ऊर्जा संरक्षण में अपनी भागीदारी कर सकते हैं। आइए देखें ऐसा हम किस प्रकार कर सकते हैं। ऊर्जा का संरक्षण मुख्य रूप से हो सकता है कैसे? घर पर, खेत या कार्यक्षेत्र पर, सड़क पर। तो घर पर कैसे करें कि ऊर्जा का संरक्षण, ऊर्जा का बचाव हम घर पर कैसे करें? और जैसे कि पहला है बिजली, यानी कि थोड़ी जल्दी बंद करें, काफ़ी बचत रह करें, है ना। आपने बिजली के बिल पर एक नज़र डालें, अपने जो बिजली का बिल आता है उस पर आपको नज़र डालनी है ना, इससे इतना अधिक नहीं होना चाहिए। आपकी जरा सी सावधानी व देखभाल से हम ये कम हो सकता है। जैसे कमरे में निकलते समय पंखा व बत्ती बंद कर दें। ज़्यादा बिजली खर्च करने वाले बल्बों के स्थान पर ऊर्जा बचाने वाले जो ट्यूबलाइट होती है उनको लगाएं, ठीक है। आजकल तो एलईडी वगैरह चलती है जो बहुत कम ऊर्जा खाती है, ठीक है। याद रखें, एक चालीस वाट की ट्यूबलाइट सौ वाट के बल्ब से दुगना प्रकाश देती है। इसका अर्थ है कि अधिक प्रकाश के अलावा साठ प्रतिशत बिजली की भी बचत होती है। ट्यूबलाइट की परंपरागत चौक के स्थान पर इलेक्ट्रॉनिक चौक लगाएं, वे एक तिहाई ऊर्जा की खपत करते हैं। बत्तियों और बिजली के उपकरण को स्वच्छ व धूल रहित रखें। धूल और मिट्टी प्रकाश के स्तर को तीस प्रतिशत कम करते हैं। अपनी ज़रूरत के अनुसार प्रकाश कम करने वाले स्विचों का प्रयोग करें। दीवारों पर हल्के रंगों का प्रयोग करें, इससे प्रकाश की आवश्यकता में चालीस प्रतिशत तक की कटौती करने में सहायता मिलती है। पुराने पंखे के रेगुलेटरों के स्थान पर इलेक्ट्रॉनिक रेगुलेटर का प्रयोग करें। अपने पारिवारिक ज़रूरतों के हिसाब से ही फ्रिज का आकार रखें। बड़े आकार के फ्रिज से अधिक ऊर्जा की खपत होती है। फ्रिज का दरवाज़ा बार बार ना खोलें। अपने फ्रिज को नियमित रूप से डिफ्रॉस्ट करें। वॉशिंग मशीन पर आवश्यकता से अधिक बोझ न डालें। नहाने के लिए बाल्टी में गर्म पानी लें, न कि गीजर का फव्वारा प्रयोग करें। वातानुकूलन यंत्र को नियंत्रित समय के एक घंटे बाद चालू करें और एक घंटे पहले बंद कर दें। एक घंटे के लिए वातानुकूलन यंत्र को बंद करने से एक चालीस वाट की ट्यूबलाइट को पचास घंटे तक जलाया जा सकता है। यानी कि जो एसी वगैरह होता है उसको आपको एक घंटे पहले बंद कर देना है और एक घंटे बाद में उसको चालू करना है। इस्त्री करते समय सुनिश्चित करें कि आपने सभी कपड़े इकट्ठे कर लिए हैं। बिजली बचाने के लिए ओवन, हेयर ड्रायर और वैक्यूम क्लीनर का कम प्रयोग करें। बिना आईएसआई चिन्ह वाले उपकरण प्रयोग न करें। वे सस्ते अवश्य हो सकते हैं, परंतु गुणवत्ताहीन होने से, वे पुर्जों के प्रभावहीन होने से वे अधिक बिजली खर्च करते हैं। आईएसआई आपको बिजली बचाने में सहायक होते हैं। ईंधन के बिल की कटौती करने के लिए आप कई साधारण तरीके अपना सकते हैं। आप में से जो लोग एलपीजी या गैस सिलेंडर घर पर रखा खाने के लिए प्रयोग करते हुए पहले से ही जानते हैं कि गैस की कीमत हाल ही में काफ़ी बढ़ी है। मिट्टी के तेल का मूल्य भी काफ़ी बढ़ चुका है। अतः अपने ईंधन के बिल में कटौती के लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ हम आपको इस विषय की कुछ छोटी छोटी जानकारी दे रहे हैं।
तो हम क्या करेंगे कि आईएसआई चिन्ह वाले गैस के चूल्हे का प्रयोग करें। परंपरागत लकड़ी के चूल्हे के स्थान पर उन्नत धुआँ रहित चूल्हे का प्रयोग करें जो सरकार द्वारा विकसित किए गए हैं। ये 20-25 प्रतिशत अधिक तापदक्ष होते हैं। जहाँ तक संभव हो सके सौर चूल्हे का उपयोग करें। सौर ऊर्जा मुफ्त है, सौर ऊर्जा मुफ्त है और काफ़ी मात्रा में उपलब्ध होती है। खुले बर्तन में बर्तन में खाना न पकाएं। प्रेशर कुकर का प्रयोग करके ईंधन में कटौती करें। एक ही समय पर एक से अधिक पकवानों को पकाने के लिए प्रेशर कुकर के सॉफ्ट सेपरेटर या डिब्बे का प्रयोग करें। प्रेशर कुकर में कुछ डिब्बे आते हैं, सेपरेटर होते हैं, जिसमें अलग अलग पकवान हम डाल के पका सकते हैं। तांबे के तले वाले या सैंडविच तले वाले बर्तनों का प्रयोग करें जो अधिक ताप संवेदनशील होते हैं। बर्तन को गैस पर रखने के बाद ही गैस जलाएं और गैस को बर्तन उतारने से पहले ही बंद कर दें। गैस के चूल्हे के छिद्र को साफ रखें और धूल व तेल रहित रखें। छोटे बर्तनों के लिए छोटा चूल्हा ही प्रयोग करें। रात को गैस के सिलेंडर के रेगुलेटर स्विच को बंद कर दें। जैसे ही भोजन पक जाए तुरंत ही उसे परोस दें ताकि उसे दोबारा गर्म न रखना गर्म न करना पड़े। ऊपर दी गई कुछ छोटी मोटी जानकारियाँ घर पर अत्यधिक बिजली और ईंधन के प्रयोग को कम करने के लिए दी गई हैं। इनसे आपके बिजली के बिल में काफ़ी कटौती होगी और आपकी सुविधा व आराम में भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगला खेत व कार्यस्थल पर, तो खेत पर कैसे करेंगे कि किसान आजकल खेती की मशीनों जैसे ट्रैक्टर, थ्रेसर, पंप आदि को अधिकाधिक प्रयोग कर रहे हैं। अतः किसान द्वारा भी ऊर्जा संरक्षण के प्रयास किए जाने चाहिए, जिसका अर्थ है कम से कम ऊर्जा के उपयोग से अधिक से अधिक कार्य करना चाहिए। आइए देखते कैसे। अपने ट्रैक्टर को देख अपने ट्रैक्टर की देखभाल भली प्रकार करें। खराब रखरखाव से 25 प्रतिशत डीजल की क्षति होती है। डीजल के रिसाव को रोकें। प्रति सेकंड एक बूंद डीजल के रिसाव से प्रति वर्ष 2000 लीटर डीजल की क्षति होती है। जब ट्रैक्टर का उपयोग न हो या ट्रैक्टर का ट्रैक्टर का प्रयोग न हो रहा हो, उसके ईंधन को बंद कर देना कर दे। जो इसके इंजन है उसको आपको बंद कर देना है। ट्रैक्टर को उचित गियर पर ही चलाएं। गलत गियर के प्रयोग से डीजल का खर्चा तीस प्रतिशत बढ़ जाए जाता है और कार्य क्षमता पचास प्रतिशत कम हो जाती है। हवा की छन्नी को साफ रखें जिससे इंजन की क्षति न पहुंचे। पुराने टायरों को बदल दें। खेतों में ट्रैक्टर के प्रयोग की उचित योजना बनाएं। चौड़ाई की अपेक्षा लंबाई की दिशा में खुदाई करने से डीजल की बचत होती है। अगला है कार्यस्थल। तो कार्यस्थल पर हम कैसे बचाएं? सामान्यतः लोगों की धारणा है कि ऑफिस में ऊर्जा की बचत की कैसे परवाह है, कि साधारणतः लोगों की क्या धारणा होती है कि ऑफिस में ऊर्जा की बचत की किसे परवाह है, आखिर इसके लिए पैसा मेरी जेब से नहीं जा रहा है, परंतु यहीं पर हम गलत कर रहे हैं। आखिर ऑफिस में व्यर्थ होती ऊर्जा के लिए हम ही पैसा देते हैं, जो कि ऑफिस में ऊर्जा की कम कमी के रूप में ऊर्जा के लिए अधिक पैसे देकर अधिक टैक्स टैक्स आदि के रूप में होता है। अतः यह आवश्यक हो जाता है कि अपने कार्यस्थल पर न केवल हम स्वयं ऊर्जा बचत के कुछ तरीके अपनाएं, बल्कि अपने सहयोगों, सहयोगियों को भी ऐसा ही करने के लिए प्रेरित करें। यह आपके लिए कुछ सुझाव दिए जा रहे हैं। ऑफिस के सफाई कर्मचारियों से कहें कि जब तक लोग ऑफिस में न आ जाए तब तक पंखे न व बत्तियां न खोलें। कमरे से निकलने से पहले पंखे व बत्तियां बुझा दें। वातानुकूलन यंत्रों को कम से कम प्रयोग करें। जब प्रयोग न हो रहे हो तब कंप्यूटर को बंद रखें। दस्तावेजों को अनावश्यक रूप से फोटोग्रा फोटोकॉपी न करवाएं। लोगों को लिफ्ट की अपेक्षा सीढ़ियों लिफ्ट की अपेक्षा सीढ़ियों का प्रयोग करने को कहें। अगला है सड़कों पर। तो सड़कों पर हम कैसे ऊर्जा की बचत कर सकते हैं कि आज दस साल पहले की अपेक्षा अधिक लोगों के पास अधिक वाहन है। ठीक है, तो दस साल पहले हम देखते हैं अधिकतर लोगों के पास इतने वाहन नहीं होते थे, लेकिन आज तो सभी लोगों के पास बहुत ज़्यादा वाहन हो चुके हैं। वाहनों का प्रयोग ऑफिस जाने के लिए व घर से बाहर जाने के लिए होता है। इसका परिणाम पेट्रोल व सीएनजी की अत्यधिक खपत के रूप में हुआ है। आप पेट्रोल के प्रयोग पर नियंत्रण रखने के लिए कौन से सुझाव देंगे? हम निम्न पर विचार कर सकते हैं। काम पर जाते वक्त लोग कार पुल कर सकते हैं, अर्थात एक ही कार में दो या तीन लोग साथ जा सकते हैं। पेट्रोल व सीएनजी बचाने के कुछ ऐसे तरीके उपयोग में लाएं, जैसे कि धीमी व स्थिर गति से गाड़ी चलाएं। ठीक है, इसके अलावा क्लच व ब्रेकर के प्रयोग को कम करें, टायर में हवा के उचित दबाव को बनाए रखें, हर कीमत पर ईंधन के रिसाव को रोकें, ईंधन को सही दशा में रखें। तो ईंधन है, जो इंजन है उसको सही दिशा में रखना है आपको। गली में प्रकाश के लिए प्रकाश संवेदी स्विच लगाने के लिए प्रोत्साहित दे व सौर पटल लगाएं। विज्ञापन के लिए नियॉन प्रकाश को प्रोत्साहित न दें, इसके स्थान पर सौर पटल का उपयोग करें जो सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देती है और रात में नियॉन बत्तियों का प्रकाशित करती है। यानी कि जो सौर ऊर्जा है, तो जो भी हमारी सड़कों पर बत्तियां लगी होती है वो ऐसी होनी चाहिए कि सौर ऊर्जा से वो, वो चार्ज हो जाए और फिर रात को वो जलाया जाए। तो आपने कई जगह देखा होगा, जैसे खेतों में, घरों में आजकल सौर ऊर्जा की पट्टियाँ लग चुकी हैं। ठीक है, तो सौर ऊर्जा से भी बिजली बनने लगी है। तो ये कुछ प्रश्न दे रखे हैं जो कि आपके पाठ के प्रश्न हैं, जो भी अपन ने पढ़ा उसमें आपको सही गलत लगाना है, आंसर लिखना है। तो ये आप आराम से कर सकते हो अगर आपने पाठ को अच्छे से पढ़ा है तो। अगला है आखिरी विकल्प क्या है, लास्ट में हम क्या कर सकते हैं, आखिरी विकल्प हमारे पास क्या हो सकता है। तो हम सब सहमत है कि आज हमारी सर्वोच्च चिंता होनी चाहिए कि ऊर्जा का उपयोग कुछ इस तरह हो ताकि वह ज़्यादा से ज़्यादा देर तक बची रहे। पिछले दिए पीछे दिए गए चार्ट से आप समझ ही चुके होंगे कि प्राकृतिक गैस और तेल जल्दी ही खत्म होने की कगार पर है। हम हम ऊर्जा के संरक्षण के लिए सख्त कदम उठाकर इनका प्रयोग और अधिक दिन तक कर सकते हैं, लेकिन इसके बाद क्या होगा जब तक हम किसी अन्य विकल्प पर नहीं सोचते, बात वहीं की वहीं रह जाएगी।
क्या कोई विकल्प है भी? हाँ है। आप पढ़ ही चुके हैं कि ऊर्जा अक्षय और परंपरागत है। अक्षय ऊर्जा को नवीनीकरण ऊर्जा भी कहा जाता है। अक्षय ऊर्जा यानी कि नवीनीकरण, यानी उसको दोबारा उत्पन्न किया जा सकता है। यदि हम अपने परंपरागत ऊर्जा के स्रोतों को अधिक लंबे समय तक चलने वाला बनाना चाहते हैं तब हमें अक्षय ऊर्जा का अत्यधिक प्रयोग करना होगा। क्या आपको याद है कि अक्षय ऊर्जा के स्रोत कौन-कौन से हैं? चूँकि इन स्रोतों का उपयोग आजकल बहुतायत से नहीं होता, अतः हम उन्हें गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत भी कहते हैं। ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों को अनवीनीकरण स्रोत भी कहा जाता है। जो परंपरागत ऊर्जा के स्रोत है उसको क्या कहते हैं? अनवीनीकरणीय, वो दोबारा नवीनीकरण नहीं होगा, वो दोबारा नहीं बनेंगे। जैसे कि पेट्रोल है, कोयला है, है ना, वो एक बार ख़त्म हो गए तो वो दोबारा उसको जल्दी से बनाया नहीं जा सकता, क्योंकि ये तो प्राकृतिक है, करोड़ों वर्षों बाद में ये बनते हैं। तो ये अनवीनीकरण हो गया। लेकिन सूर्य का प्रकाश है, उससे अगर हम ऊर्जा बना रहे हैं, बहते पानी से हम ऊर्जा बना रहे हैं, तो ये तो नवीनीकरण है। भविष्य के लिए ऊर्जा के विकल्प। भविष्य के लिए ऊर्जा के क्या क्या विकल्प हो सकते हैं? पहला है बायोगैस। बायोगैस हवा की अनुपस्थिति में जानवरों के गोबर का एक किण्वन उत्पाद है। ठीक है, इसमें जो जानवरों का जो गोबर होता है उससे बायोगैस बनाई जाती है। इसमें मुख्यतः मीथेन गैस होती है। कौन सी गैस होती है? मीथेन गैस इसमें होती है, जिसे खाना पकाने के लिए और घर में प्रकाश करने के लिए सुरक्षित ढंग से प्रयोग किया जा सकता है। तो बायोगैस बायोगैस सस्ता और स्वस्थ ईंधन होता है, तो इस तरह से गोबर से जो है टैंकरों से बायोगैस बनाया जाता है। जो घर में पशुपालन करते हैं वो आराम से बायोगैस का इस्तेमाल कर सकते हैं। साधारणतः एक छोटा बायोगैस संयंत्र जिसमें दो या तीन जानवरों का गोबर डाला जाता है, एक चार एक चार व्यक्तियों के परिवार का खाना बनाने व प्रकाश व्यवस्था के लिए पर्याप्त है। इससे इसके अतिरिक्त बायोगैस को पानी निकालने के लिए या कम क्षमता वाली मोटर, छोटी मोटर को चलाने के लिए भी प्रयोग किया जा सकता है। बायोगैस के कुछ अन्य लाभ इस प्रकार हैं कि बचा हुआ गंदा गोबर एक अच्छी खाद है जो सब्जियों और फलों की पैदावार बढ़ाता है। लेकिन जब बायोगैस बन जाएगी उसके बाद जो गोबर बचा हुआ गंदा गोबर बचेगा वो आप सब्जियों और खाद और खेतों के अंदर खाद के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। ये घर के आसपास का वातावरण स्वच्छ रखता है क्योंकि आसपास का सारा गोबर गैस संयंत्र में डाल दिया जाता है। यह लकड़ी जलने से होने वाली बीमारी से आंखों और फेफड़ों से बचाता है। ये जंगलों को संरक्षित रखता है क्योंकि लकड़ी को ईंधन के लिए नहीं जलाया जाता। मजदूरों और मिस्त्रियों को बायोगैस संयंत्र लगने से रोजगार के साधन उपलब्ध होते हैं। अगला है सौर ऊर्जा। सौर ऊर्जा मुफ्त में उपलब्ध है। सौर ऊर्जा क्या है? हमें फ्री में मिलती है क्योंकि वो तो सूरज का प्रकाश है, प्राकृतिक है, तो वो हमें मुफ्त में मिलता है और पूर्ण रूप से प्रदूषण मुक्त होता है, इससे कोई प्रदूषण नहीं होता है। सदियों से यह मानवता को उपलब्ध है, परंतु अभी हाल ही में इस ऊर्जा का प्रभावशाली ढंग से प्रयोग करने के लिए तकनीकी विकास हुआ है। आज सौर ऊर्जा को जिन विधियों से उपयोग किया जा रहा है वह निम्न है। किस विधि में उपयोग करते हैं सौर ऊर्जा का? जैसे कि सौर कुकर, ये एक उथला वर्गा वर्गाकार उपक्ष होता है, ठीक है, जिसके किनारे पर किनारे व तला काले रंग के होते हैं और ऊपर का ढक्कन कांच से बना होता है। जब कांच के ढक्कन से होता हुआ प्रकाश काले तल के से टकराता है तब यह गर्म हो जाता है। जब खाना इस बक्से के अंदर रखा जाता है तब वह गर्म होकर पक जाता है।
तो ये गर्मी से क्या होता है, पकेगा। सौर ऊर्जा के उपयोग के फायदे देखो, ईंधन की कीमत कीमत कम हो जाती है। इसके नियमित प्रयोग से प्रतिदिन दो किलोग्राम जलाने वाले ईंधन की बचत होती है। ये प्रयोग के लिए पूर्णतः सुरक्षित है क्योंकि इसमें न तो आग है, न रिसने वाली गैस और न ही बिजली के झटके हैं। इससे लगातार विशेष ध्यान देने की आवश्यकता भी नहीं पड़ती। एक समय में इसमें चार चीज़ें बनाई जा सकती है। इसका उपयोग बहुत सरल है। अपने परिवार का खाना पकाने के लिए सौर कुकर का प्रयोग करें। अगला है सौर प्रकाश। सौर पटल पर कोशिकाओं की सहायता से साधारण दिन में प्रकाश को विद्युत ऊर्जा में बदला जा सकता है। यानी कि जो सौर पटल होते हैं उसकी जो कोशिका होती है, आपने कई बार सौर प्लेटें देखी होगी। देखो इस तरह की सौर प्लेटें होती है जो आपने कई बार खेतों में या किसी घरों पर देखी होगी। तो ये क्या करती है, सौर प्लेटें क्या करती है, इसको विद्युत ऊर्जा में प्रकाश बदल देती हैं। ये सौर कोशिकाएं अपने ऊपर पड़ने वाले सूरज के प्रकाश के अनुरूप विद्युत उत्पन्न करती हैं। जब इन कोशिकाओं के साथ रासायनिक भंडार बैटरी का उपयोग किया जाता है तब धूप वाले दिनों में जो अतिरिक्त ऊर्जा उत्पन्न होती है उसका संग्रह बादलों बादलों वाले दिनों के लिए किया जा सकता है। देखो क्या होता है कि जो रासायनिक बैटरी होती है, यानी सौर जो ये प्लेटें होती है उससे सौर ऊर्जा उत्पन्न होती है और उससे विद्युत में बदलता है। ये सौर ऊर्जा को विद्युत में बदलता है और उस विद्युत को कहाँ एकत्रित किया जाता है, जो बैटरियाँ होती है रासायनिक बैटरियाँ, उसमें उनको हाँ इकट्ठा किया जाता है, ऊर्जा को इकट्ठा किया जाता है। और फिर क्या किया जाता है, जब कभी बादल हो जाते हैं तो उस समय इतना सौर ऊर्जा नहीं प्राप्त हो सकता हमें, तो उसमें बनाने में दिक्कत होती है, ठीक है, सौर ऊर्जा, तो उस समय इनका उपयोग किया जाता है। सौर कोशिकाओं को निम्न निम्न को प्रकाशित करने के लिए किया जाता है। किसको? गलियों को, घरों को, विज्ञान विज्ञापन हेतु नियॉन प्रकाश में, ठीक है। तो इनसे हम सौर ऊर्जा से हम ये सभी चीज़ें जला सकते हैं। सौर ताप, आज सूर्य की ताप ऊर्जा को विभिन्न तरीकों से प्रयोग किया जाता है। इसका उपयोग है जैसे घरों में नहाने का पानी गर्म करने के लिए, घरों, होटलों व हॉस्टलों में केंद्रीकृत ताप प्रणाली के लिए, खारे पानी को पीने योग्य बनाने के लिए, भवन निर्माण की लकड़ी, अनाज तथा मछली को सौर भट्टी में सुखाने के लिए, छोटे विशेष डिजाइन के फ्रिजों में रेफ्रिजरेटर के लिए, ये फ्रिज जीवन रक्षक दवाओं को कम ताप पर रखे जाने के लिए और दूध, फल व सब्जियों जैसे नष्ट होने वाले कृषि उत्पादों को संरक्षित करने के लिए भी उपयोगी है। तो इस तरह से छोटे छोटे फ्रिज बनाए जाते हैं जो सौर ऊर्जा से चलते हैं। अब ये कुछ पाठागत प्रश्न आ गए। अगला है जल ऊर्जा, ठीक है। निश्चित रूप से आप सभी ने हमारे देश के भाखड़ा नांगल परियोजना या दामोदर घाटी जैसी बड़ी जल विद्युत परियोजना के विषय में अवश्य सुना होगा। ये बहुत बड़ी परियोजना है जिसे करोड़ों रुपयों की लागत से बनाया गया है और ये बहुत अधिक मात्रा में विद्युत का उत्पादन करती है। बिजली की बढ़ी हुई मांग को देखते हुए ऐसी अन्य परियोजनाओं को लगाने की आवश्यकता महसूस की जा रही है। चूँकि लेकिन चूँकि बड़ी नदियों के अधिकांश किनारे किनारों पर इस तरह की परियोजनाएं पहले ही लगाई जा चुकी है, अतः नई बड़ी परियोजनाओं के लिए अब कोई गुंजाइश बाकी नहीं है। ऐसी हालत में विकल्प क्या है? अब हमें कुछ नए तरीके अपनाकर सूक्ष्म जल परियोजना लगानी होगी। ऐसा समझा जाता है कि बहुत अधिक ऊंचाई से गिरा हुआ, गिरता हुआ कम मात्रा का पानी लगभग उतनी ही बिजली पैदा कर सकता है जितना कम ऊंचाई से गिरता हुआ पानी अधिक मात्रा में। ठीक है, तो तो हमें क्या करना चाहिए कि इससे भी हमें ऊर्जा बनानी चाहिए। अतः छोटी नदियों को सूक्ष्म जल परियोजना के लिए उपयोग किया जा सकता है। ऐसी सूक्ष्म परियोजना को लगाने के निम्न लाभ है, छोटी छोटी परियोजनाएं लगे जहाँ से हम क्या कर सकते हैं, बिजली का उत्पादन कर सकते हैं। तो जब छोटी छोटी परियोजना लगाई जाएगी तो इसमें क्या लाभ होगा कि इसकी स्थापना के लिए अधिक निवेश की आवश्यकता नहीं होगी, यानी अधिक निवेश की आवश्यकता नहीं पड़ती, अधिक धन की आवश्यकता नहीं पड़ती। इनका रखरखाव अपेक्षाकृत सरलता से होता है। इनका भौगोलिक दृष्टि से उन दूर दराज इलाकों में स्थानीय विद्युत आपूर्ति के लिए प्रयोग किया जा सकता है जहाँ पर राष्ट्रीय विद्युत तंत्र से बिजली नहीं पहुंचाई जा सकती। यानी जो बड़ी बड़ी परियोजना से बिजली जिन छोटे छोटे इलाकों में नहीं पहुँच सकती तो उन इलाकों में इनको स्थापित करके वहाँ के लोगों के लिए या उन इलाकों के लिए बिजली की आपूर्ति की जा सकती है। बिजली की स्थानीय आपूर्ति वितरण के मूल्य को कम कर सकते हैं। विद्युत उत्पादन का विकेंद्रीकरण और आपूर्ति बड़ी विद्युत परियोजना पर दबाव को कम कर सकता है। तो देखो, स्थानीय स्तर पर जब आपूर्ति हो जाएगी तो उस बिजली का जो वितरण मूल्य है, यानी उसका जो हम जो बिजली का बिल भरते हैं वो भी क्या आएगा, थोड़ा कम आएगा। ठीक है, विद्युत उत्पादन का जो विकेंद्रीकरण है और आपूर्ति है, जो छोटी छोटी योजनाओं से सभी जगह पर बिजली पहुंचेगी तो जो बड़े बिजली बिजली जो उत्पादन केंद्र है, जो बड़े विद्युत परियोजना केंद्र है, उन पर दबाव कम हो जाएगा, उन पर प्रेशर कम आएगा। अगला है पवन ऊर्जा। मानव बहुत लंबे अरसे से पवन ऊर्जा का उपयोग कर रहा है, जैसे पानी पर नाव चलाने के लिए पवन चक्कियों की स्थापना से आज अनाज पीसने के लिए आदि। ठीक है, तो आपने कहीं पर देखा होगा जैसे कि जो भी पहाड़ी इलाके या खुले इलाके वहाँ पर पवन चक्कियों चक्कियों का इस्तेमाल किया जाता है, पवन चक्कियाँ लगाई जाती है। तकनीकी प्रगति से पवन ऊर्जा के उपयोग से विद्युत उत्पादन संभव हो चला है। आइए देखें ऐसा किस प्रकार होता है। एक ऊँचे स्तंभ पर लंबे फलक या पंखानुका पंखानुमा यंत्र का साधारण ढांचा और एक दिशा की दिशा नियंत्रक लगा दिया जाता है। ये पवन मशीन किसी खुले स्थान पर लगा दी जाती है। जब हवा चलती है तब पंखानुमा यंत्र घूमता है और साथ लगे हुए विद्युत उत्पादक से बिजली का उत्पादन करता है। उत्पादित विद्युत की मात्रा हवा की गति पर निर्भर करती है, यानी अगर हवा तेज चलेगी तो तेज वो पवन जो पंखे चलेंगे तो उससे फिर विद्युत भी ज़्यादा बनेगी। हवा की गति में दुगनी तेजी ऊर्जा उत्पादन में आठ गुना वृद्धि करती है। ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि 20 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत औसत गति लाभप्रद विद्युत उत्पादन में के लिए आवश्यक है, जबकि 10 किलोमीटर प्रति घंटा की हवा की गति हवा के पंप को चलाने के लिए काफ़ी है। अब पवन ऊर्जा के प्रयोग करने के कुछ लाभ, कि हम पवन ऊर्जा का प्रयोग करके हम क्या लाभ कमा सकते हैं कि ये पूर्ण रूप से मुक्त और प्रदूषण मुक्त होती है, ये फ्री है, हवा चलेगी पवन ऊर्जा का निर्माण होगा। ठीक है, तो ये मुफ्त है और प्रदूषण भी नहीं होता है। इसका उपयोग भौगोलिक दृष्टि से दूर दराज के क्षेत्रों या पर्वतीय इलाकों की विद्युत आपूर्ति के लिए किया जा सकता है। पवन मशीन लगाने से सस्ती होती है, तो पवन मशीन लगाने में क्या होती है, सस्ती, और रख रखाव भी आसानी से हो जाता है। अब गैर परंपरागत गैर परंपरागत बने, हमें क्या बनना है, गैर परंपरागत।
ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों का उपयोग करने के लिए क्या फ़ायदे हैं? ठीक है, ये देखेंगे कि ऊर्जा के जो गैर परंपरागत स्रोत है इसका उपयोग करने के क्या फ़ायदे हैं। इनकी आपूर्ति कभी भी खत्म होने वाली नहीं, जैसे सूरज का प्रकाश है वो कभी भी खत्म नहीं होगा, ठीक है, ये आसानी से उपलब्ध होते हैं। ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों का प्रयोग सदैव प्रदूषण मुक्त होता है और वातावरण को स्वच्छ रखता है, तो इनसे कोई प्रदूषण भी नहीं होता और वातावरण भी कैसे रहता है, स्वस्थ रहता है। इनका उपयोग स्थानीय है, यानी हर जगह उपलब्ध होते हैं, अतः वितरण का मूल्य भी कम होता है। तो वितरण का जो मूल्य है यानी कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजने का जो किराया है या जो लागत है वो भी कम हो जाती है, तो फिर बिजली का बिल भी कम आएगा, तो लोगों पर भार भी कम पड़ेगा। अगला है पांचवा, ऊर्जा उत्पादन इकाइयों को छोटे पैमाने पर लगाया जा सकता है, अतः भारी निवेश की आवश्यकता नहीं होती। यानी जब छोटी छोटी इकाइयाँ ऊर्जा उत्पादन के लिए लगाई जाएगी तो वहाँ पर पैसों की ज़्यादा जरूरत नहीं होगी, ज़्यादा निवेश की आवश्यकता नहीं होगी। स्थानीय लोगों के लिए रोजगार के अवसर भी उपलब्ध होते हैं, तो स्थानीय जो लोग होते हैं उसके लिए रोजगार के अवसर खुल जाते हैं, ठीक है। अब है पाठगत प्रश्न, बड़ी जल विद्युत परियोजना सूक्ष्म जल परियोजना में क्या अंतर है, तो अभी हमने पढ़ा है। सूक्ष्म जल परियोजना के पांच लाभ बताइए, तो ये भी पॉइंट में दे रखा है, तो आपको लिखना है। ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों के उपयोग के लाभ बताइए, तो ये भी हमने ये भी पॉइंट पढ़े, ये इसका आंसर है। अभी आपने क्या सीखा, तो देखो इस पाठ को शॉर्ट में बता रखा है कि ऊर्जा क्या है, ऊर्जा के स्रोत कौन कौन से होते हैं। ऊर्जा के स्रोत जैसे सूर्य, पवन, जल, ईंधन, नाभिकीय, परमाणु ईंधन, विद्युत और भूगर्भीय ताप। ऊर्जा क्या है, अक्षय ऊर्जा होती है और परंपरागत ऊर्जा, ये दोनों प्रकार हो गए। अब परंपरागत ऊर्जा में क्या होगी कि ऊर्जा संरक्षण की आवश्यकता क्यों है, ठीक है, ऊर्जा संरक्षण कैसे करें, ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत क्या क्या है, जैसे कि बायोगैस है, सौर ऊर्जा है, जल विद्युत और पवन चक्कियाँ है, ये हम पढ़ चुके हैं। तो अब ये कुछ पाठागत प्रश्न हैं जो आपको करने हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये पाठ पसंद आया होगा। अगर इसको पसंद आया है, आपको समझ में आ रहा है, तो आप उसको लाइक और शेयर ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को पढ़े, देखें और साथ में अपने पाठ्य पुस्तक से भी पढ़े। आप कहीं से भी पढ़ो लेकिन आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो ये वीडियो है आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेगा, मेरी ये उम्मीद है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।